शांदार परिणाम से हुनहारों के चहरे खिले स्कूल प्रेशासन ने दी बधाई खिलाई मिठाई बारवे पास करने वाली में धावी छात्रों को किया सम्मानित बढ़ाया उत्सा जैपुर राजिस्थान बाध्यमिक शिक्षा बोड में विज्ञानवे वानीचे में देवश्री वे सेंट साई नात स्कूल नांगल जैसा बोहरा के एक छात्रे छात्रा ने एक पार फिर बाजी वारी है और स्कूल में परिजनों का नाम रोशन किया जिनका शिनिवार को माला पहना करोर मिठाई खिला कर स्वागत किया और स्मरती चिन देग कर उनको सम्मानित किया गया जानकारी के अनुसार स्कूल डेरेक्टर सुरेश कुमार गुपता ने बताया कि कक्षा बार भी विज्ञान वर्ग में मीन्यू यादव ने 95.60 अंख वे रोहित गोठवाल ने 87.70 अंख हासिल किये वरियता सूची में अपना नाम दर्च कराने में सफर रहे इन छात्रों ने अपनी मेधा की चमक से न सिर्फ अपना और बल्कि अपने माता पिता का सिर्फ गर्व से उँचा कर दिया अपने उपलब्धी के साथ भी उन्होंने अपने स्कूल अपने गुरूजनों को भी उन पर नास करने का मौका दिया पर कहा कि बच्चे देश का भविश्य होते हैं उनके साथ खड़े होकर उनका मनोबल बढ़ाना चाहिए बच्चे गलत संगत में न पढ़ें इसके लिए जरूरी है कि वे निगरानी में रहें अभिभावक स्वेम उन्हें अच्छे बुरे की पहचान सिखाए ताकि वे गलत दिशा में जाने से बचे उन्होंने कहा कि नशे की गट में जाने वाली यूवा पेड़ी को बचाने के लिए हम सब ही को एक चुठ होकर ऐसे प्रियास करने चाहिए जिससे यूवा वर्ग वे भढ़के और सही दिशा में अग्रिसर रहें हर छोड़ी बड़ी उपलब्दी के लिए उन्हें प्रोचाहिद करें उनकी सरहाना करें और मार्ग दिखाएं वहीं गुपता ने बताया कि पिछले साल विज्ञान बर्ग में एक अक्षा बार्मी में सानिका साहू ने 97 प्रतिशत और 29 शर्मा ने 94 प्रतिशत अंग हासिल किये थे वहीं स्कूल प्रिंसिपल सिधार्ट गुपता ने बताये कि सफल परिक्षय प्रिणाम का श्रे विध्यार्थियों की कड़ी महनत मातापिता का सयोग वे अध्यापिकों का सही माल्ट दर्शन को दिया इस मौके पर स्कूल का स्टाफ वे विध्यार्थियों के परीजन भी मौजूद रहे